आप समझते हैं कि आखिरी जब पॉइंट आएगा China उसमें शरीक भी नहीं होगा और China लेकिन रुकवा सकता है?
क्या China India को एज ए कस्टमर लूज कर सकता है? China आपकी आपकी मोहब्बत में कितना आगे जा सकेगा? आपकी India के साथ दुश्मनी ना होती, आपको पूछता भी ना कोई।
जय हिंद दोस्तों, modi days में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज pak media बात कर रहा है कैसे G20 Kashmir में हो रही है, और यहाँ पे pak media एक पाकिस्तानी अमेरिकी एनालिस्ट से ये पूछ रहा है कि G20 अगर Kashmir में हुई तो क्या चीन pakistan के लिए G20 में नहीं जाएगा? तो उस पे अमेरिका में पाकिस्तानी जो एनालिस्ट है वो कह रहे कि चीन कभी भी pakistan के लिए भारत को नहीं छोड़ेगा, क्योंकि भारत के साथ उनके इकोनॉमिकली बहुत ही मजबूत रिश्ते हैं और pakistan के साथ इकोनॉमिकली चीन का कुछ भी नहीं है। pakistan के चक्कर में चीन के पैसे डूबे हैं, तो चीन कभी भी pakistan के लिए भारत के साथ दुश्मनी नहीं लेगा। दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही मज़ेदार है, तो इसे आप पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए और इंतजार ना करके ये वीडियो देखते हैं।
China ने pakistan की साइड लेके ये कह दिया है कि जी G20 जो है वो Kashmir में हो रही है और ये पता चला है कि अब China जो है उसमें शरीक नहीं होगा, लेकिन क्या आप समझते हैं कि आखिरी जब पॉइंट आएगा China उसमें शरीक भी नहीं होगा और China लेकिन रुकवा सकता है, चीन रुकवा सकता है, वो आप समझते हैं?
चीन, चीन के मैंने, मैंने शायद क्वेश्चन ये किया था कि आप, आप चाइ-, क्या China India को एज ए कस्टमर लूज कर सकता है? China आपकी, आपकी मोहब्बत में कितना आगे जा सकेगा? उसकी वजह यह है कि China का अगर देखा जाए माजी के अंदर, उन्होंने कोई भी ऐसा डिसीजन नहीं लिया जो फाइनेंशियल बेस ना हो, जिनमें उनका अपना फायदा ना हो, वो डिसीजन ही नहीं लेते। वो आप सिर्फ India की दुश्मनी उनसे बेचने की कोशिश करते हैं, आप बेच रहे हैं आप, बल्कि इनडायरेक्टली मुझे, मैं अगर ये भी लफ्ज इस्तेमाल करूं कि आप India की दुश्मनी के, की बेसिस पे भारत, China को ब्लैकमेल कर रहे हैं, तो ये भी बजा, बिल्कुल बजा होगा, क्योंकि आपने सी पैक के बहाने से एक प्रोजेक्ट pakistan में लाया, लेकिन 26 करोड़ डॉलर उनका लूट लिया उनसे, वो नाराज बैठे हैं। आपका दिल होता है तो आप चला लेते हैं, दिल होता है नहीं चलाते आप, तो वो आपकी असलियत को भी जान चुके हैं। क्वेश्चन ये है कि आप, आप भा-, भारत को नाराज कर सकता है China एज ए कस्टमर, क्योंकि उनके बहुत बड़े, बहुत ज्यादा प्रोजेक्ट India में बिकती है। आप अपने किसी दोस्त से सिर्फ उतना ही मांगे वो जितना अफोर्ड कर सकता है, जितना वो दे सकता है आप, या जिस तरह के आपके रिलेशनशिप मौजूद हैं। आपके रिलेशनशिप मौजूद नहीं है उनके साथ। सईद मुराद साहब का दाखिला China में बंद कर दिया गया था इमरान खान के दौरे में, वो इतने ज्यादा अपसेट थे इमरान सईद, अ, मुराद सईद से। आपकी ब्यूरोक्रेसी उन, उनसे इतनी ज्यादा रिश्वत की या चीजें डबल बिलिंग या, अ, ओवर बिलिंग करते थे कि China बड़ा अपसेट था।
और इन इन, इन सर्कमस्टांसेस में G20 पर या जी सेवन पे या जिस तरीके से भी वो उतनी हद तक जा पाएंगे जितना वो अफोर्ड कर सकते हैं।
हम्म।
इससे आगे वो ना जाएंगे, ना जाना चाहिए उनको। देखिए, मैं मेरा एक क्वेश्चन मार्क ये होगा हमेशा आलिया, मैं समझता हूं इंटरनेशनल रिलेशंस पे, फॉरेन पॉलिसी में ममालिक जो कंट्रीज होते हैं उनके रिलेशनशिप्स किस चीज पे होते हैं, कुछ लेने देने पे। आप एज ए पाकिस्तानी, बाहसीत पाकिस्तानी आज देखें, आप इंटरनेशनल कम्युनिटी को क्या दे सकते हैं, क्या ले सकते हैं। आपने पिछले 20 साल 25 साल तो दहशतगर्दी को सपोर्ट करने में लगाया, pakistan का नाम ले लोग 2 फुट पीछे हट जाते थे। तो इन सर्कमस्टांसेस में आप कितना अरसा लोगों के साथ आप कहेंगे कि हमारी फॉरेन पॉलिसी है, हमारी हिमालय से ऊपर दोस्ती है, हमारी ये है, किस चीज की दोस्ती है भैया आपकी? आपका बॉर्डर उनके साथ ना होता तो आपको लिफ्ट ही ना कराते वो, आपकी India के साथ दुश्मनी ना होती आपको पूछता भी ना कोई। लेकिन आप इसकी इतनी बड़ी कीमतें ना मांगने की कोशिश करें जो China आपको नहीं दे पाएगा। इसका जवाब ये है।
यही है कि हमने Kashmir जो हमारी डिप्लोमेसी होनी चाहिए, हमने उस पर उतनी तवज्जो नहीं दी, बल्कि टू the contrary हमने उसको कमज़ोर किया। और आज अगर भारत की ये एक लिहाज से आप कह लीजिए कि हिम्मत भी हो गई है कि उसने 5 अगस्त 2019 के गैर आइनी गैर कानूनी इकदामात लेकर आज अगर वो G20 summit मकबूजा जम्मू और Kashmir में कराने चला है, तो इससे बात बड़ी वाज़ेह हो जाती है कि हमारी Kashmir डिप्लोमेसी वो जान ही नहीं है, दुनिया हमारी बात ही नहीं सुन रही। और ये भी याद रहे कि G20 में वो ममालिक हैं, मिसाल के तौर पर 3 तो OIC के ममालिक हैं, जिसमें सऊदी अरब है, इंडोनेशिया है और टर्की है। और टर्की और सऊदी अरब तो जो OIC का कॉन्टैक्ट ग्रुप है Kashmir का, उनके मेंबर भी हैं। तो हमारे लिए तो ये बड़े, मैं समझता हूँ कि दुख की बात है कि ये ममालिक, ख़ास तौर पे ये 3 ममालिक उस समिट में जाएं मकबूजा जम्मू और Kashmir में। और ये भी बात भी है कि सिर्फ ये 3 ममालिक, हमें तो अब ये है कि थोड़ा सा अपनी एफर्ट्स को इंटेंसिफाई करना है। हमारा सारा जोर जो है वो तकारीर पे है, प्रेस रिलीजेस पे है, स्टेटमेंट्स पे है। और दुनिया में मेरी अगर आप सही ऑनेस्ट राय पूछें तो Kashmir के मामले में भी हमारी जो क्रेडिबिलिटी है वो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होती जा रही है, इसलिए लोग हमें Kashmir में भी अब सीरियसली नहीं लेते। फिर इस वक्त और भी बहुत से मसाइल हैं और टर्की की इकॉनमी भी कोई बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं जा रही, तो इस वजह से ये सारे इश्यूज़ हैं और यकीनी एतबार से ममालिक अपने नेशनल इंटरेस्ट देखते हैं। अब हमने फैसला ये करना है कि हमारा नेशनल इंटरेस्ट क्या है।
चलिए दोस्तों, इस वीडियो पे बात करते हैं। तो pak media जो कह रहा है कि G20 जो Kashmir में हो रही है उस पे चीन ने pakistan का साथ दिया है और कहा है कि हम G20 जो Kashmir में हो रही है उसमें नहीं जाएंगे।
तो चीन ने ऐसी हरकत कई बार की है और आखिर में चीन पलट जाता है। और जो अमेरिका में पाकिस्तानी एनालिस्ट है उन्होंने सही कहा कि चीन ने कभी भी अपने फाइनेंशियल फ़ायदे से हट के कोई फैसला नहीं किया है। इसीलिए चीन एक भरोसेमंद दोस्त नहीं है, क्योंकि चीन हर वक्त अपने जेब को देख के फैसले करता है। तो इसीलिए pak media जो इतना खुश हो रहा है कि G20 Kashmir में हो रही है, उस पर चीन ने pakistan का साथ दिया है, तो ये सब बोलने के लिए है। जब करने की बारी आएगी तो चीन उसी तरफ देखेगा जहां ज़्यादा पैसे है। और अभी चीन के इकोनॉमिकली भारत से अच्छे रिश्तों में ही फ़ायदा है, तो इसीलिए चीन कभी भी भारत से दुश्मनी लेके G20 का बॉयकॉट नहीं करेगा जो Kashmir में होगा। और मेरे पास एक और वीडियो है जिसमें चीन के इस बयान के बाद भारत ने कहा है कि G20 अब सिर्फ Kashmir में नहीं बल्कि लद्दाख में भी होगी। तो भारत ने अब दो कदम आगे बढ़ के चीन को चुनौती दी है G20 बॉयकॉट करने की। तो मुझे नहीं लगता कि G20 चीन बॉयकॉट करने का रिस्क लेगा। और आखिर में मैं ये कहूँगा कि pak media जो कह रहा है कि हम अपने दोस्तों को बोलेंगे G20 बॉयकॉट करने के लिए, तो G20 डेवलपमेंट समिट में pakistan को चीन ने नहीं बुलाया भारत के दबाव की वजह से। तो क्या इन्हें लगता है कि pakistan के दबाव में कोई भी देश G20 का बॉयकॉट करके भारत की दुश्मनी मोल लेगा? तो ऐसा कभी नहीं होगा। तो pakistan अगर ट्राई करना चाहता है तो ट्राई कर ले। तो चलिए देखते हैं कि फ्यूचर में क्या होता है। दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.